हाय गाइस, कल के वीडियो में हमने बात किया था Vivo V40 Pro के बारे में, लेकिन आज हम लोग बात करेंगे Vivo V40 5G smartphone के बारे में। ये फोन में क्या स्पेसिफिकेशंस मिलने वाला है, कब तक इस फोन को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाएगा एंड किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च किया जाएगा, ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो के साथ। लेकिन वीडियो पे अगर आप लोग नए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड चलिए हम लोग आज की इस वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले फोन की लुक एंड बिल्ड की बात करें तो लुक वाइज फोन कुछ ऐसा देखने को मिलने वाला है। तीन कलर ऑप्शन यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे। तीनों कलर ऑप्शन मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। बाकी बैक में यहाँ पे ग्लोसी ग्लास की फिनिशिंग दी जाएगी, साइड फ्रेम प्लास्टिक का ही होगा एंड फोन पे IP68 वाली रेटिंग दी जाएगी, यानी कि phone water proof and dust proof दोनों होगा। तो बिल्ड क्वालिटी में यहाँ पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किए गए हैं, लेकिन डिजाइनिंग आप सभी को कैसा लगा ये अपना ओपिनियन मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अंदर की स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो ये फोन 6.78 इंचेस की फुल HD plus के साथ एक कर्व बोल्ड AMOLED display के साथ आने वाला है, जहां पे 120 हर्ट्ज वाली रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया जाएगा, यानी कि डिस्प्ले के साथ स्मूथ एक्सपीरियंस तो मिलेगा ही। साथ ही कंटेंट वाचिंग को लेकर ये डिस्प्ले HDR10+ 10 bit colour saturation जैसे फीचर को भी सपोर्ट करेगा, यानी कि नेचुरल कंटेंट वाचिंग के साथ साथ HDR पे वीडियोस भी देख पाओगे। साथ ही 4500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस को भी डिस्प्ले सपोर्ट करेगा, यानी कि आउटडोर पे ब्राइटनेस लेवल डिस्प्ले का बेस्ट मिलने वाला है। कंटेंट वाचिंग के साथ साथ गेमिंग और मल्टीटास्किंग भी डिस्प्ले के साथ बेटरली कर पाओगे। कैमरास की बात करें तो रियर पे डुअल कैमरे का सेटअप मिलने वाला है, जहां पर 50 मेगापिक्सल की प्राइमरी शूटर होगी विथ जेजेस की लेंसेज रहने वाले हैं, यानी कि क्वालिटी एंड क्लैरिटी आपको बेस्ट मिलेगा। प्लस 50 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड एंगल भी दिया जाएगा। अब यहाँ पे ना टेलीफोटो लेंस यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। प्रो वाले वेरिएंट पे टेलीफोटो लेंस दिया गया था, बट यहाँ पर टेलीफोटो लेंस नहीं मिलेगा, तो ये एक डिसएडवांटेज बोल सकते हो। बाकी फ्रंट पे भी 50 मेगापिक्सल की सेंटर पंच वाली सेल्फी दी गई है with dual LED plus. Performance की बात करें तो ये फोन आने वाला है स्नैपड्रैगन 7 Gen 3 वाले प्रोसेसर के साथ, जिसकी AnTuTu benchmark score 8 lakh से ऊपर जाता है। तो गेमिंग वगैरह अच्छा खासा कर पाओगे, लेकिन यहाँ पर भी एक डिसएडवांटेज रहने वाला है कि ये processor LPDDR4X RAM types and UFS 2.2 वाले स्टोरेज टाइप को सपोर्ट करने वाला है। अब जिस प्राइस पॉइंट पे ये फोन आने वाला है ना, उसके अकॉर्डिंग ये चीज जस्टिफाई नहीं कर रहा है। बाकी 5500 mAh की यहाँ पर बड़ी सी बैटरी दी गई है और फोन को लाइट वेट भी रखा गया है। अब पता नहीं ये चीज को कैसे मैनेज किए वीवो ने, ये वीवो ही जाने। साथ ही यहाँ पर 80 वाट की फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर ये कुछ हाईलाइटेड स्पेक्स रहने वाले। अदर स्पेक्स की बात करें तो बताया जा रहा है चाइनीज वेरिएंट में सिंगल स्पीकर था, लेकिन इंडियन वाले वेरिएंट में हमें डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट दिया जाएगा, NFC को फोन सपोर्ट करने वाला है and out of the box ये फोन एंड्रॉइड 14 के साथ आएगा। और ये फोन 3 रैम रोम वेरिएंट के साथ आएगा। पहला होगा 8 256 GB, दूसरा होगा 12 256 GB and तीसरा होगा 12 512 GB। अब चलिए हम लोग जानते हैं फोन के India launch date and pricing के बारे में। तो ये फोन को 7 अगस्त को ऑफिशियली इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाएगा और इसकी बेस वेरिएंट बताई जा रही है कि स्टार्ट होने वाली है 33,000 के प्राइस पॉइंट पे इंक्लूडिंग ऑफर, यानी कि समझ लो कि ये फोन 35,000 के आसपास लॉन्च होगा, बट ऑफर के साथ 32 या 33,000 के आसपास बाय कर पाओगे। और हाँ, अगर 33,000 नॉर्मल प्राइसिंग होगा तो और भी अच्छा होगा, ऑफर के साथ आप लोग 30,000 के आसपास ये फोन को बाय कर पाओगे। बट मुझे नहीं लगता कि 33,000 इसका नॉर्मल प्राइसिंग होगा, इंक्लूडिंग ऑफर के साथ ही 33,000 के आसपास जाने वाला है। अब आप लोग बताना कि अगर ये फोन 33,000 के प्राइस पॉइंट पे स्टार्ट होता है तो आप लोग क्या इस फोन को बाय करोगे या नहीं, अपना ओपिनियन मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो ये था गाइस Vivo V40 5G से जुड़े काफी सारे डिटेल्स। तो I hope guys आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आओ तो लाइक करना, कमेंट करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड मिलते गाइस अगले फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.